स्वागत है आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से। और अभी मैं UNIT5 को कवर करने वाला हूँ। कुछ नहीं करना है आप लोगों को, सिर्फ मेरी ये वीडियो देखनी है। UNIT5 आराम से कवर हो जाएगी। ठीक है, कहानी की तरह सुनते हैं इस चीज़ को हम। सबसे पहला है कोड। कोड क्या होता है? कभी-कभी दो नंबर में पूछ लेता है कि कोड क्या होता है बताइए। तो यार मैं बताने वाला हूँ कि देखो, जैसे कि आपके मन में कोई फीलिंग्स आई, कोई विचार आया या किसी को आपको कुछ बोलना है, तो आप कैसे बोलोगे? एक लैंग्वेज में बोलोगे, वो इंग्लिश हो सकती है, हिंदी हो सकती है, कोई भी लैंग्वेज हो सकती है। तो वहाँ पे लैंग्वेज क्या हुआ हमारे लिए? कोड हो गया। हमने क्या किया, अपनी फीलिंग्स को एक लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया। अब हम अगले बंदे के पास जब वो जाएगी तो वो हमारे, हमारे, हमारी भाषा को सुनेगा, हमारी लैंग्वेज को सुनेगा और फिर उसको क्या करेगा, डिकोड कर लेगा, अब आपकी फीलिंग्स को समझ जाएगा, है ना। तो इस तरीके से ये काम करता है। तो आप लिख सकते हो code is a system, code is a system rules to convert information. ये इंफॉर्मेशन को कन्वर्ट करता है। लाइक इंग्लिश लैंग्वेज कोड होता है, कोई भी लैंग्वेज कोड होता है। मुझे लगता है कोड समझ गए होंगे। कंटेंट आते हैं, कंटेंट क्या होता है? देखो कंटेंट एक मैसेज जो किसी से सिलेक्ट किया हुआ हो। जैसे कि यार देखो मेरा यूट्यूब चैनल है, तो यार मैं क्या करता हूँ, हम मुझे कंटेंट चाहिए। कंटेंट कैसा होना चाहिए? सही होना चाहिए, जो कि लोग देखें, ऑडियंस देखें। इसका एक स्ट्रक्चर्ड प्लान करता हूँ मैं, एक स्ट्रक्चर होता है इसका कंटेंट का, कि कैसे मुझे चलना है, कैसे मुझे यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करनी है, है ना, किस टॉपिक पे होनी चाहिए। तो इसको, इसको क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं कंटेंट। ओके, उसके बाद है स्टिमुलस। देखो ये क्या होता है, स्टिमुलस का हिंदी होता है प्रोत्साहन। ठीक है, it is a thing that a person can receive through one of, one of this, one of his sense. मतलब आपने कोई ऐसी बात बोली कि आपको लोग प्रोत्साहन कर रहे हैं, यार बहुत ही अच्छा, मतलब मज़ा आ गया। ठीक है, जैसे आप लोग कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि यार मतलब बढ़िया चल रहा है, ठीक है भाई अपलोड करता रहा वीडियो। तो यार ऐसे ही कुछ ऐसा ही स्टिमुलस इसको बोलते हैं कि किसी अन्नो अदर पर्सन से हम एक रिस्पॉन्स आ रहा है अच्छा खासा किसी से। ठीक है, एट्रीब्यूट्स। इसके बाद देखो, इसके बाद क्या लिखा है मैंने, प्रोसेस ऑफ COMMUNICATION. ओके, देखो प्रोसेस ऑफ COMMUNICATION. तो देखो यार प्रोसेस क्या होता है, प्रोसेस ऑफ COMMUNICATION तो मैंने यहाँ पे लिख रखा है। देखो सबसे पहले मान लो, मान लो कि आपके मन में कोई फी-, कुछ आ, कुछ आ गया, आपको किसी को कुछ बोलना है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे? सबसे पहले आप कौन हो? सेंडर हो। मुझे किसी से बोलना होगा, मुझे मतलब किसी को कुछ भेजना है, किसी को कुछ बोलना है, मतलब मुझे किसी को कुछ भेजना है। तो क्या हो गया ये, ये आप एक सेंडर हो गए। ठीक है, अब आपने क्या किया, अपने आइडिया को किसी लैंग्वेज में भेज दिया तो उसको क्या बोलेंगे उस प्रोसेस को? इनकोड। आपने अपनी फीलिंग्स को इनकोड कर दिया। इसको यही कोडिंग वाला, यही यही मतलब कोडिंग वाला चल रहा है ये। तो इनकोड कर दिया, उसके बाद क्या किया, आपने किसी के थ्रू भेजा होगा, है ना, मेल किया होगा, व्हाट्सअप किया होगा, तो ये क्या हो गया, हमारे चैनल हो गए, हमने किसी के माध्यम से उसको भेजा। अब क्या किया, रिसीवर रिसीवर के पास पहुँच गया। अब रिसीवर क्या करेगा, उसको डिकोड करेगा, लैंग्वेज की फीलिंग्स को समझेगा, इसको बोलते हैं कि डिकोड किया उन्होंने। उसके बाद देखो, उसके बाद डिकोड करने के बाद फीडबैक देगा या रिस्पॉन्स देगा आपको कि भैया आपका मैसेज हम तक पहुँच गया है, काफ़ी बढ़िया मैसेज था, मज़ा आ गया, ठीक है, कुछ ऐसा। ओके, तो ये क्या होता है, ये पूरा प्रोसेस होता है कम्युनिकेशन का। इसके now I am coming on next next question, next topic, it is syllable. तो देखो सिलेबल क्या होता है। सिलेबल यार मतलब आपने, आप, आपके पास कोई वर्ड है, ठीक है, तो उसमें क्या है, मतलब सिलेबल का मतलब होता है कि कोई चीज़ है उसमें आप या तो एक ही वावेल है, या तो एक वावेल और एक कॉन्सोनेंट है, या तो एक वावेल और एक से ज़्यादा कॉन्सोनेंट है, ठीक है, कुछ ऐसा वर्ड आपके पास लिखा हो, ठीक है। जैसे कि मान लो ऑन लिखा है, ऑन, ओ एन, तो ऑन में क्या है, ऑन में ओ वावेल हो गया और एन कॉन्सोनेंट हो गया, तो इसको बोलेंगे मोनोसिलेबल, मतलब एक जिसमें एक एक दोनों हो, एक कॉन्सोनेंट हो एक वावेल हो। अगर मान लो कहीं पे आ गया डिससिलेबल, मतलब कि दो कॉन्सोनेंट है दो सिलेबल है, जैसे अपॉन, अपॉन में देखो U P, U U U vowel हो गया, पी कॉन्सोनेंट हो गया, ओ हमारा हो जाएगा वावेल और फिर एन क्या हो जाएगा, कॉन्सोनेंट हो जाएगा। तो सिलेबल ये होता है, मतलब जिसमें एक वावेल हो या एक कॉन्सोनेंट हो या एक, एक से ज़्यादा वावेल एक से ज़्यादा कॉन्सोनेंट हो जाए, इसको बोलेंगे syllable. Okay, now coming on modes of speech delivery. अब देखो यार, स्पीच डिलीवरी के मोड्स होते हैं दुनिया भर के, दुनिया भर के तो नहीं कहूँगा, मतलब चार होते हैं यहाँ पे अभी जो हम पढ़ने वाले हैं, और आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है पढ़ के, क्योंकि यहाँ पे एक शब्द लिखा है मायावती। ओके, तो मोड्स ऑफ स्पीच डिलीवरी, तो इसमें सबसे पहला लिख रखा है मैंने एक्सटेम्पोर्नियस। एक्सटेम्पोर्नियस इसका मतलब होता है कि यार हमारे टीचर ने हमको बोला है कि भैया आपको एक प्रेजेंटेशन देनी है, तो हम क्या कर रहे हैं, हम उसको घर से तैयार करके जा रहे हैं, उसके बारे में रिसर्च कर लिया, उसके बारे में तैयार कर लिया, एक्स मतलब पहले से, पहले से हमने चीज़ों को तैयार कर लिया, अब हम उसको जा रहे हैं डिलीवर कर देंगे क्लासरूम में। ओके, तो इसको बोलते हैं एक्सटेम्पोर्नियस। एडवांटेज और डिसएडवांटेज आप लिख सकते हो। जैसे एडवांटेज में आप लिख देना इसके कि जैसे कि ये हमारे चीज़ मतलब हम, हम, हम हमारे जो अंदर की भावनाओं को निखार, निखार के ले आता है। It present the theme in the best possible structured way. Okay, disadvantage में आप लिख सकते हो कि आ, मतलब मान लो हमने गलती से अच्छे से प्रिपेयर नहीं किया, ऐसा भी तो हो सकता है, तो ये हमारे लिए हार्मफुल हो जाएगा, हानिकारक हो जाएगा, ओके। अब देखो नेक्स्ट है मानुस्क्रिप्ट मतलब मायावती। मायावती को जानते हो आप? मायावती के लेक्चर को जब सुनोगे, कभी भी उनके भाषण भाषण को सुनोगे तो यार वो क्या करती हैं, वो कभी भी खुद से मतलब ओरली नहीं कम्युनिकेट करती, वो उनके पास एक लिखा चिट्ठा होता है जिसको वो पढ़ती हैं बस, है ना। तो लिखा चिट्ठा होता है बस वो पढ़ती हैं। तो श्रीमती मायावती जी के साथ आप याद कर सकते हैं कि मनुस्क्रिप्ट ठीक से मतलब मायावती। तो क्या होता है ये, ये होता है कि आप, आप, आपको स्पीच याद नहीं है, ओके, और आपको, आप स्पीच किसी चीज़ को देख के पढ़ कर बोल रहे हैं, इसको बोलते हैं मनुस्क्रिप्ट। इम्प्रोम्प्टू, अब देखो इम्प्रोम्प्टू क्या होता है। इम्प्रोम्प्टू मतलब जैसे आपके टीचर आए क्लास में और बोले भैया आपको इस चीज़ पे कुछ बोलना है, आ जाओ तुरंत, मतलब फटाक से, टाइम ही नहीं दिया पढ़ने लिखने का, और ना ही इसमें पढ़ना लिखना होता है। इम्प्रोम्प्टू का मतलब ये होता है कि ऐसे टीचर आया, उन्होंने कुछ बोला कि आप आओ और कुछ बोल दो चार लाइन, तो इसको बोलते हैं इम्प्रोम्प्टू। इसके बाद होता है मेमोराइजेशन। मेमोराइजेशन आपको याद देख के ही लग रहा है कि याद करके चीज़ें जा रहे हैं और फिर you know उसको डिलीवर कर रहे हैं। अब देखो importance of speech in personality development, कभी कभी चीज़ें पूछ लेती हैं ये दस नंबर में। Gaining positive perception from others, positive perception gain करते हैं यार, ऑब्वियसली करेंगे। हमारी पर्सनालिटी डेवलपमेंट में अगर हम, हमने स्पीच, स्पीच बोल दिया तो क्या करेगा ये पॉजिटिव परसेप्शन, क्योंकि यार देखो लोग जज करते हैं हमको तुरंत, हमारी चीज़ों को देख के जज कर लेंगे। तो जज करने की आदत हमारे देश में बहुत पहले से सदियों से बनी हुई है, प्रथा चल रही है। तो इसके अनुसार क्या करते हैं, हमें लोग जज करते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि हमको पॉजिटिव परसेप्शन दिया जा रहा है या निगेटिव वे में देखा जा रहा है। अब देखो दूसरा हो सकता है being able to express our self. अब स्पीच के माध्यम से हम अपने आप को काफ़ी अच्छे से एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये दो टाइप के हो सकते हैं। प्रोफेशनल पर्सनालिटी एट्रीब्यूट्स, इसमें क्या होता है, देखो प्रोफेशनल मतलब पर्सनालिटी होती क्या है, तो यार देखो किसी इंसान की पर्सनालिटी होगी तो उसके अंदर कोई क्वालिटी होगी, यार उसके अंदर कोई क्वालिटी होगी तो भी बोलेंगे काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छी पर्सनालिटी है बंदे की, या तो अच्छा दिखता हो लुक्स वाइज भी, ओके, वैसे भी लुक्स वाइज मैटर नहीं करता, पर्सनालिटी मैटर करती है। तो उसके क्वालिटीज़ के बेसिस पे, ठीक है, उसके कैरेक्टर के और व्हाट उसका, उसका जो कंट्रीब्यूशन रहा है, क्या चीज़ कर रहा है वो, इसके बेसिस पे, तो ये होती है पर्सनालिटी। उसके बाद देखो जज बाय अपीयरेंस, एटीट्यूड, बिहेवियर, ये भी पर्सनालिटी का ही एक प्रकार है, टाइप है। इसके बाद देखो point how can we improve our personality attribute, तो क्या कर सकते हैं हम, बी कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट रहो, improve your communication skill, dress up, अच्छा अच्छा ड्रेसअप रखो, पोस्चर अच्छा रखो, खड़े सही से हो, सीधे खड़े हो, leadership qualities, okay, leadership qualities अगर आपके अंदर है तो भी बोला जाएगा कि आपके पर्सनालिटी एट्रीब्यूट्स काफ़ी सही हैं प्रोफेशनली। उसके बाद एम्पैथी, एक होता है एम्पैथी, किसी और की फीलिंग्स को शेयर और समझ पाएँ। एम्पैथी कभी कोई दो नंबर में पूछ लेता है। इसमें क्या होता है कि आप किसी और बंदे को, और बंदे की फीलिंग्स को समझ पा रहे हैं, इसको बोलते हैं एम्पैथी।
Thank you so much. ये रहा आपका पाँच पूरा पूरा पाँच फाइव यूनिट कवर हो गई है शायद दस मिनट में। Thank you so much. बने रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब रखिए, आगे और भी वीडियो जाने वाली है क्योंकि पेपर अभी ख़त्म नहीं होने वाला है। Okay, thank you so much. Subscribe कर दो यार।